नमस्कार में सिमन और आप सभी का स्वागत करती हूं IIMT मीडिया के विशेश कारिक्यम History of the Day में क्योटो प्रोटोकॉल आज के दिन क्या गया था लागू क्योटो प्रोटोकॉल एक अंतराश्ट्र संदी है जिसे ग्लोबल वार्मिंग से हो रहे जलवाई उपरिवर्तन को रोकने के लिए लागू किया गया है क्योटो प्रोटोकॉल इस संधी में शामिल देशों को ग्रीन हाउस गैसों के उत्सरजन को कम करने के लिए प्रतिबद्ध करती है इसे जापान के शहर क्योटो में आयोजे सम्मेलन में 11 दिसंबर 1997 को अपनाया गया था और 16 फरवरी 2005 को लागो किया गया था वर्तमान में 192 देश इस प्रोटोकॉल में शामिल है भारत विद्या से संबंतित विश्यों के प्रख्यात विद्वान राजेंद्रलाल मित्रा का 1822 में आज के दिन हुआ था जन राजेंद्रलाल मित्रा का 16 फरवरी 1822 को कलकता में हुआ था बंगाल के पुनर जागरण के अगरदूद भी थे। वे बंगाल के वेग्यानिक एथिहास के प्रथम रजेता थे। राजेंद्रलाल मित्रा अनेक संस्थाओं के सम्माने सदसे थे। वे 1885 में एशियाटिक सोसाइटे के अध्यक्ष रहे। उन्होंने विविधार्त और रह जन 27 जुलाई 1891 को हुआ था। पेश्वा थोरले माधव राओ प्रथम का आज के दिन हुआ था जन। मराठा सामराज्य के चौथे पूर्ण अधिकार प्राप्त पेश्वा थोरले माधवा राओ प्रथम का शासनकाल 1761 से 1772 तक रहा। उनका जन्म 16 फरवरी 1745 को हुआ थ वे मराठा सामराज्य के महांतम पेश्वा के रूप में जाने जाते हैं। अलपवेस खोने के बावजूद उन्होंने मराठों की खोई हुई शक्ती एवन प्रतिष्ठा दो बारा हासल की। पेश्वा थोरले माधवा प्रथम ने न केवल उत्तम शासन प्रबंद किया बल दादा साफ आलके का नासक में 16 फरवरी 1944 को 73 वर्ष की आयो में निधन हो गया था। उन्हें भारती फिल्म उद्योग का पिता म कहा जाता है। दादा साफ आलके ने इसा मसी फिल्म देखने के दौरान नर्ण लिया था कि उनके जीवन का उद्देश्य फिल्मकार बनना है फरवरी 1912 में वे फिल्म प्रोडॉक्शन में क्रैश कोर्स करने के लिए इंगलेंड गए और वहां से वापसा कर देश की पहली फिल्म राजा हरीशंदर बनाई। सिनिमा जगत का सबसे प्रतिश्टत पुरसकार दादा साफवाल के पुरसकार उनके सम्मान में दिया जात कुछ और मातवपुन घटनाओं के साथ और अब आज का राशीफल। आपके बुद्धी विवेक के लिए भाग ये बावन प्रतिशत, संतान से संबंदित शुब समाचार की प्राप्ती संभव है। आपकी सभी आवश्यक जरुरते पूरी होने वाली हैं। कारे के सरलता से पूर्ण होने के योगे हैं। अनुकुलता बने रहने के योगे हैं। शुब रंग, नारंगी वधानी तथा निशेद रंग हरा वकाला। ब्रिश आपके बुद्धी विवेक के लिए भागे 67 प्रतिशत घर में कोई धार्मिक आयोजन हो सकता है। कारे शेतर में बहतर परिणाम मिलेंगे। नौकरी पेशा वर्ग को प्रशन सा प्राप्त होगी। शुब समय व्यतित होने के योगे हैं। शुब रंग, सफेद हरा तथा निशेद रंग, लाल, पीला। मिथुन आपके वुद्धी विवेक के लिए भागे 67 प्रतिशत प्रेम जीवन सुकून भरा रहेगा। समाजिक प्रतिश्टा में बढ़ोतरी होगी। कारे शेतर में स्थितियां आपके पक्ष में होने के योगे हैं। शुब रंग, हरा काही, धानी तथा निशेद रंग पीला बसंती। कर्क, आपके वुद्धी विवेक के लिए भागे 49 प्रतिशत। पदानती अर्थवा अच्छी नौकरी के अफसर आ सकते हैं। समय आपके अनुकूल नहीं है। काम का बोज अधिक है। जिम्मेदारी को सहजता से निभाएं, मानसिक परिशानिया उत्पन ह होने के योगे हैं। शुब रंग हलका हरा धानी तथा निशेद रंग सफेद नारंगी। कन्या आपके बुद्धी विवेक के लिए भाग्य सततर प्रतिशत। अनावश्यक खर्चे हो सकते हैं। करियर में आपकी स्थिती समान्य से कहीं बैतर रहने वाली है। सफलता के योगे हैं। नीजी जीवन सुखी रहेगा। भाग्य का पूर्ण सहयोग प्राप्ति के य शुब रंग हरा काही धानी तथा निशेद रंग पीला पसंती। व्रिश्चिक आपके बुद्धी विवेक के लिए भाग्य सतावन प्रतिशत। विद्यार्थी वर्ग सफलता हासिल करेगा। रोजगार में पृद्धी होगी। विवाद से बचे निवेश यात्रव नौकरी मनो नुकुल रहेंगे। दूसरों के साथ व्यवार करते समय उनके मान समान का ध्यान रखे। स्वास्त के प्रती सचेत रहे। शुबरंग नारंगी धानी तथा निशेद रंग सिंदुरी। के योग है। शुबरंग बसंती धानी तथा निशेद रंग काला जामुनी। मकर आपके बुद्धी विवेक के लिए भाग्य चोहत्तर पतिशत, बौधिक और शुजनात्मक कारियों में आप उत्तम प्रदर्शन करेंगे। जीवन साथी के संग समय व्यतित करेंगे। व कुम्ब आपके बुद्धी विवेक के लिए भाग्य पच्छतर पतिशत, आप धार्मिक कारियों पर काफी खर्चा कर चुके हैं और फिर से किसी पूजा पाट पर खर्च हो सकता है। विलाशी जीवन का खर्च बढ़ेगा, जोश के साथ काम करेंगे। आपके मान सम्मान बुद्धी होगी, अनुकूलता बने रहने के योगे हैं। शुब रंग, नीला, काला, हरा, तथा निशेद रंग, पीला, बसंती। सभी के लिए दिन का नकारात्मक प्रभावी समय दोपहर 12 बच के 22 मिनिट से 2 बच कर 6 मिनिट तक। सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहें आयम्टी मेडिया। सब्सक्राइब कर दोपहर 20 बचल कोसैंग